हेलो एवरीवन, class 11th और 12th के इंग्लिश के टॉपिक में जो लिटरेचर के अलावा जो पूछा जाता है वो सारा टॉपिक मैं कवर कराऊंगा। मैंने इससे पहले एक नोटिस, नोट मेकिंग का करा रखा है और ये दूसरा टॉपिक है जो नोटिस राइटिंग है। इसमें मैं आपको बताऊंगा जो नोटिस के क्या फॉर्मेट है और कैसे इसे लिखा जाता है, क्या इसका मार्किंग स्कीम है और क्या इसके फॉर्मेट है, ठीक है। तो गाइस ये सेक्शन बी में पूछा जाता है और ये ऑप्शनल आता है, एक तो पोस्टर मेकिंग या फिर नोटिस का, यही दो चीज़ में से कोई, दोनों में से कोई एक आपको करना होता है। और मेरे अकॉर्डिंग नोटिस सबसे इजी होता है पोस्टर मेकिंग से, ठीक है। पोस्टर मेकिंग से इजी होगा आपका नोटिस राइटिंग, तो नोटिस ही आप करना और बहुत ईजी है। मैं आपको अभी पूरा का पूरा फॉर्मेट एक सवाल करके भी मैं बताऊंगा कैसे किया जाता है, ठीक है, और मार्किंग स्कीम बताऊंगा, तो आप अच्छे से देखना, आपको हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा, ठीक है गाइज। तो देखो सबसे पहले मैं नोटिस जो होता है वो मैं बताता हूँ नोटिस होता क्या है। अगर मैं सिंपल सी लैंग्वेज में अगर मैं बताऊँ तो नोटिस का मतलब होता है एक तरह से सूचना। आपने स्कूल में, कॉलेजेस में या फिर किसी बड़े-बड़े जो ऑफिस होता है वहाँ पर आपने देखा होगा, गवर्नमेंट ऑफिस जो होता है वहाँ पर भी आपने देखा होगा एक नोटिस बोर्ड अलग से बना हुआ होता है। और उस इस मतलब चाहे स्कूल में या फिर कॉलेज में या फिर उस ऑफिस में अगर जो भी एक्टिविटी होनी होती है ना अगले दिन या फिर अगले मंथ, तो जैसे छुट्टियां पड़ने वाली है किसी ऑफिस में तो उसका नोटिस उस नोटिस बोर्ड पे आ, लिख देते हैं जो अगले दिन छुट्टी होने वाली है। या फिर स्कूल वाले अगर कोई एनुअल डे फंक्शन करते हैं या फिर कोई सिंगिंग कंपटीशन करते हैं तो उसका नोटिस उस नोटिस बोर्ड पे लिख देते हैं। एक तरह से नोटिस का मतलब होता है सूचना, जो आगे वा, आने वाले जो कुछ फंक्शन है, आने वाला जो कुछ एक्टिविटी है उसका सूचना आप सारे मेंबर्स को देना, ठीक है। तो आपको नोटिस का मतलब समझ में आ गया, ठीक है। अब देखो ये इंग्लिश का ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो टोटल फोर मार्क्स का आता है और इतना इजी है गाइस, आप हंड्रेड परसेंट फोर मार्क्स लेके आओगे अगर मेरे बताए हुए फॉर्मेट को अगर आप फॉलो करोगे तो। ये class 11th और 12th के इंग्लिश में पूछा जाता है सेक्शन बी में, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसका फॉर्मेट की बात कर लेते हैं जिसको हमें करना कैसे है। अभी मैं आपको फॉर्मेट लिख देता हूं यहाँ पर, फिर मैं जब आपको ये सवाल बताऊंगा करके तब आपको समझ में आ जाएगा जो मैंने क्या लिखा। सबसे पहले जो होता है वो होता है इशूइंग अथॉरिटी। मैं आपको बताऊंगा ये क्या होता है जब मैं सवाल आपको करूंगा ना। जैसे मान लो मैंने कह दिया जो मैं एक्स वाई जेड स्कूल का फाउंडर हूँ, ठीक है। तो एक्स वाई जेड जो मैंने बोला है, ये जो स्कूल का नाम होगा उसको हम इशूइंग अथॉरिटी कहते हैं, ठीक है। जो स्कूल का नाम होगा, है ना, जैसे मान लो आपके ऑफिस का कोई नाम है तो आपके ऑफिस के द्वारा कुछ फंक्शन अरेंजमेंट हो रही है, ऑर्गेनाइज हो रही है, तो उस स्कूल के उस ऑफिस के नाम को आप बोलोगे इशूइंग अथॉरिटी, क्योंकि ये जो फंक्शन है जिसके द्वारा किया जाता है उसको हम इशूइंग अथॉरिटी कहते हैं, ठीक है। दूसरा आता है आपको कैपिटल लेटर में notice लिखना होता है, ठीक है, notice लिखना होता है और इसे थोड़ा सा हाईलाइट करके लिखना होता है ताकि लोगों की नज़र इस पे पड़े जहाँ कुछ notice, कुछ सूचना आया है जो हमें पढ़ना है, ठीक है। थर्ड पॉइंट आता है डेट। हम इसमें डेट भी लिखते हैं, ठीक है, और डेट कब की डालते हैं, आज की, जिस दिन notice लिखा जाता है उस दिन की डेट डालते हैं। मान लो आज आप पेपर दे रहे हो इंग्लिश का, तो आप आज की डेट डालोगे, ठीक है। थर्ड पॉइंट आता है टाइटल, और टाइटल का मतलब हो गया, जैसे मान लो सिंगिंग कंपटीशन हो रहा है तो सिंगिंग कंपटीशन इसका टाइटल हो गया। मान लो एनुअल डे फंक्शन हो रहा है तो एनुअल डे फंक्शन इसका टाइटल हो गया। जो भी एक्टिविटी होनी होती है ना, उसको हम टाइटल कहते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे होता है कंटेंट। कंटेंट का मतलब गाइस आपको पता होगा, कंटेंट का मतलब होता है जो अभी हम, जो भी हम वर्ड्स में लिखने वाले होते हैं ना, जो उसके बीच में जो हम मैसेज देते हैं लोगों को, उसको हम कंटेंट कहते हैं, ठीक है। कंटेंट आप लिखते हो, उसके बाद लास्ट में आता है आपका नाम, ठीक है, your name. और your name जो है आपका नाम, वो आपके क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा, जो भी आपसे क्वेश्चन पूछेगा ना, क्वेश्चन में आपसे दिया रहेगा जो आपका क्या नाम है, ठीक है, और आपको वही नाम लिखना है। कुछ स्टूडेंट करते क्या है, क्वेश्चन में कुछ और नाम रहता है दिया हुआ और वो स्टूडेंट खुद का नाम लिख के आ जाते हैं, तो ऐसी गलती मत करना। और उसके बाद लास्ट में इसमें ऑक्यूपेशन लिखना होता है आपका, ऑक्यूपेशन, ठीक है, और ये आपको ब्रैकेट में लिखना होता है। तो ठीक है, ये इतना सा फॉर्मेट होता है, है ना, इतना सा फॉर्मेट होता है। अब मैं आपको एक क्वेश्चन करके दिखाऊंगा, उसके बाद मैं मार्किंग स्कीम भी बताऊंगा कैसे किस चीज़ के कितने मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं एक आपको क्वेश्चन बता देता हूँ इसको। तो मैंने यहाँ पर क्वेश्चन लिख लिया है। क्वेश्चन में है जो you are Rajni या Ranjan, sorry Rajan, the founder of Shri Maths Classes, your institute is going to organise annual day function, ठीक है। You have to write a notice for your institute notice board to inviting names of all the interested students. मैं आपको इसका मतलब बता देता हूँ ये क्या लिखा हुआ कह रहा है जो आप जो है रजनी या राजन हो, ठीक है। इसमें कह रहा है आप जो है फाउंडर हो, फाउंडर मतलब अध्यक्ष होता है अगर मैं हिंदी में बोलूँ तो। You you are the founder of Shri Maths Classes है जिसके आप फाउंडर हो, ठीक है, उसके आप अध्यक्ष हो। और उसमें कह रहा है जो your institute, आपका जो ये क्लासेस है, ये आपका इशूइंग अथॉरिटी हो गया श्री मैथ्स क्लासेस। मैंने बोला था ना जो चीज़ ऑर्गेनाइज करेगी, जो ऑर्गेनाइज करती है उसको हम इशूइंग अथॉरिटी कहते हैं। तो श्री मैथ्स क्लासेस आपकी इशूइंग अथॉरिटी होगी, इशूइंग अथॉरिटी आपको मिल गया है, पहला यही है हमारा फॉर्मेट में। उसके बाद जो आपका जो कोचिंग इंस्टीट्यूट है या फिर कोचिंग सेंटर है वो एनुअल डे फंक्शन करने के लिए जा रही है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, you have to write a notice, आपको एक notice लिखना है for your institute notice board, अपने इंस्टीट्यूट के जो notice बोर्ड है उसके लिए क्या लिखना है, जो जितने भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है जो इसमें पार्टिसिपेट करना चाहता है, कोई डांस करेगा, कोई गाना गाएगा, जो भी है, तो उसके लिए आपको उन्हें इन्वाइट करने हैं, ठीक है।
तो इसमें और भी कुछ आ सकता है, जैसे मान लो इसमें आ जाएगा जो आप उन्हें भी इनवाइट करो और उनके पेरेंट्स को भी इनवाइट करो, है ना। इसमें आपको डेट लिखा भी आ सकता है जो किस डेट को एनुअल डे पार्टी है, है ना, एनुअल डे फंक्शन। आप यहाँ पर डेट भी मेंशन कर सकते हो। मैंने यहाँ पर क्वेश्चन लिखा अपने आप से, तो इसलिए मैंने डेट वगैरह मेंशन नहीं करा है। तो मैं उसको ये नोटिस में जब मैं लिखूंगा ना तो उसमें मैं कुछ भी अपने हिसाब से डेट डाल दूंगा, लेकिन हो सकता है आपके पेपर में डेट आ जाए क्वेश्चन में, तो आप उस हिसाब से फॉलो करना, ठीक है। तो अभी हमने अभी फॉर्मेट देखा था, मैं उस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग मैं आपको अभी बताना स्टार्ट करता हूँ। इसमें जो सबसे पहले फॉर्मेट है वो है इशूइंग अथॉरिटी। तो इशूइंग अथॉरिटी क्या है, मैंने अभी आपको बताया, ये जो श्री मैथ्स क्लासेस है ये आपका इशूइंग अथॉरिटी है। गाइस सब कुछ आपको क्वेश्चन में ही मिल जाएगा। तो सबसे पहले मैंने क्या करा, यहाँ पर लिख दिया श्री, तो गाइस मैंने लिख दिया यहाँ पर issuing authority Shri maths classes. उसके बाद गाइस फॉर्मेट है नोटिस का, ठीक है। यहाँ पर देख लो आप, यहाँ पर मैंने इशूइंग अथॉरिटी लिख दिया है, उसके बाद नोटिस है, फिर डेट है। तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, अब लिखूंगा नोटिस। नोटिस को हमें नोटिस ही लिखना है, बड़े बड़े कैपिटल में बिल्कुल। तो मैं यहाँ पर क्या लिखता हूँ, बिल्कुल इसके सेंटर में लिख दिया मैंने N O T I C E, ठीक है। आप चाहो तो इसके बीच में गैप भी छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा और अच्छा लगेगा। और हाँ, एक चीज़ मैं और आपको बता देता हूँ, आप ये नोटिस में जो है आप दो कलर का पेन भी यूज़ कर सकते हो या फिर आप कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन हाँ, आप कलर या फिर दो कलर का पेन यूज़ करने से पहले आप अपने क्लास टीचर से ज़रूर पूछ लेना। वैसे तो ये अलाउ है, अलाउड है जो आप यूज़ कर सकते हो, लेकिन आप अपने स्कूल टीचर से ज़रूर पूछ लेना जो वो अलाउड है या नहीं है, तो ठीक है। मैंने नोटिस लिख दिया। अब है डेट। तो हम क्या करते हैं, डेट जो है, जो मैं आज अगर मान लो मैं पेपर दे रहा हूं तो मैं आज की डेट डालूंगा। और डेट लिखने का फॉर्मेट क्या होता है, यहाँ होता है। सीबीएसई बोर्ड के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर डेट लिखोगे, और अदर बोर्ड जो है चाहे तो सेंटर में भी लिखता है या फिर इधर भी लिखता है, तो आप तीनों में से कहीं भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप सीबीएसई के स्टूडेंट हो तो मैं आपको एडवाइस दूंगा आप डेट यहाँ पर लिखो। मान लो आज का डेट है, मान लो आज का डेट है 28 अप्रैल 2020, तो मैं लिखूंगा यहाँ पर, इसका फॉर्मेट है अप्रैल, अप्रैल 28 2020, ठीक है। तो ये चीजें आप ध्यान से देखना। मैंने लिखा यहाँ पर अप्रैल 28 है ना 2020। तो ये फॉर्मेट होता है लिखने का, आप और भी तरीके से इसको लिख सकते हो, लेकिन सबसे बेस्ट यही फॉर्मेट होता है, तो आप ऐसे ही लिखना, ठीक है। अब देखो, अब मैंने डेट लिख दिया, अब हम टाइटल लिखेंगे। टाइटल क्या होता है, मैंने आपको बताया था, जो भी चीज़, जो भी फंक्शन या फिर जो भी पार्टी ऑर्गेनाइज हो रही है, तो इसमें आप ढूंढ लो क्या ऑर्गेनाइज हो रही है। यहाँ पर देखो एनुअल डे फंक्शन, ठीक है। तो आप यहाँ पर लिखोगे टाइटल में क्या, annual day function, annual day function, ठीक है, एनुअल डे फंक्शन आपने लिख दिया। ठीक है गाइस, इतना तक तो हो गया। अब, अब बारी आती है कंटेंट की, तो मैं अभी आपको कंटेंट लिख के बताता हूँ। तो मैंने यहाँ पर लिखा है, कंटेंट मैंने स्टार्ट करा है, यहाँ पर लिखा है notice is hereby given that, मतलब ये हुआ जो नोटिस में आपको ये बताना चाह रहा है, ये जो नोटिस है, नोटिस इसके बारे में आपको बताना चाह रहा है। अगर देखो, अगर ये लाइन अगर आपको थोड़ा सा टफ लग रहा है ना, तो इसका दूसरा ऑप्शन भी है। दूसरा ऑप्शन क्या है, चाहे तो ये लाइन लिख दो या फिर आप ये चीज़ लिख दो जो this is to inform all the student, क्या this is to inform all the students, तो <clears throat> this is to inform all the students. अब मतलब ये हुआ ये सबको इन्फॉर्म किया जा रहा है, जितने भी स्टूडेंट्स हैं सबको इन्फॉर्म किया जा रहा है जो <clears throat> our institute, institute is going to organise, is going to organise annual, annual day function. ठीक है, एनुअल मतलब ये आप सारे स्टूडेंट्स को, अ, इन्फॉर्म किया जा रहा है जो हमारा जो स्कूल है मतलब इंस्टीट्यूट है वो एनुअल डे फंक्शन ऑर्गेनाइज करने जा रही है। ठीक है, अब ये तो मैंने लिख दिया है एनुअल डे फंक्शन। ठीक है, अब इसमें क्या करना है, आपको एक डेट डालना होता है ऑन, जैसे मान लो आज 28 अप्रैल है तो जैसे मान लो मैंने, अ, 5 मई की डेट डाल देता हूँ, ऑन फिफ्थ मई 2020। ठीक है, 5 मई 2020 को एनुअल डे फंक्शन ये ऑर्गेनाइज करने जा रही है। ठीक है, तो आपने ये डेट लिख दिया। उसके बाद आपको क्या करना आता है, उम, अ, अ, ऑन, या फिर मान लो यहाँ पर कोई डेट है, अ, सॉरी डेट, डेट हो गया, कोई दिन है ऑन, चाहे मान लो मैं मान लेता हूँ संडे है, ऑन संडे मतलब संडे के दिन ये, अ, annual day function party organise हो रही है। ठीक है, अ, इन इंस्टीट्यूट ऑडिटोरियम, ऑडिटोरियम मतलब क्या होता है, ऑडिटोरियम का मतलब होता है जो स्कूल का या फिर कोचिंग का इंस्टीट्यूट का जो कंपाउंड होता है, जिसके, अ, जो ग्राउंड होता है या फिर कोई कॉन्फ्रेंस हॉल होता है जिसके अंदर कोई फंक्शन ऑर्गेनाइज हम कर सकते हैं, उसे हम ऑडिटोरियम कहते हैं। ठीक है, ऑडिटोरियम, अ, उसके बाद the programme will start, the program will start at 10 A M, ठीक है। मैं ये मैंने लिख दिया जो प्रोग्राम कब स्टार्ट होगी, है ना, start at 10 A M in the morning आप लिख सकते हो, नहीं तो, अ, नहीं भी लिखो, ए एम का मतलब ही हो गया मॉर्निंग, नहीं तो आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। And will last till 6 P M, ठीक है। मैंने लिख दिया जो स्कूल का प्रोग्राम जो है वो 10 बजे स्टार्ट होगी और जो इसका ख़त्म होगी कितने बजे, 6 बजे, ठीक है, अ, सिक्स पी एम, इतना मैंने लिख दिया। देखो अब इसमें अगर आप देखो ध्यान से तो मैंने क्या करा, इसमें सारा सब कुछ लिख दिया है। अब इसका क्या करना हमें एंड करना है, लास्ट लाइन लिखना है। तो मैं लास्ट कैसे लिखूंगा, अब लिखूंगा मैं interested student, interested students, interested students may contact, contact the undersigned, मैं बताता हूं अंडरसाइंड का मतलब क्या होता है, फॉर फर्दर इंफॉर्मेशन, ठीक है। मैंने लिख दिया जो और आगे की जानकारी के लिए आप अंडरसाइंड, अ, से जानकारी आप ले सकते हैं उनसे कांटेक्ट करके। अब देखो यहाँ पर एक लाइन छोड़ना है और आपका नाम क्या था, इस, आप इस क्वेश्चन में देखो आपका नाम है, जैसे अगर आप लड़का हो तो आप लिखोगे राजन, अगर आप लड़की हो तो आप लिखोगे रजनी। जैसे मान लो मैंने लिख दिया यहाँ पर क्या, राजन, राजन लिखा मैंने, ठीक है। आप नीचे में चाहे तो अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी लिख सकते हो, अपना मोबाइल नंबर लिख दो आप, है ना। नहीं तो आपको मोबाइल नंबर लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके ही इंस्टीट्यूट के बच्चे हैं वो तो शायद डायरेक्ट आपसे मिल लेंगे, है ना, डायरेक्ट आपसे कॉन्टैक्ट कर लेंगे। आप यहाँ पर अपना ऑक्यूपेशन लिख दो, जैसे मान लिख दिया आपने फाउंडर, ठीक है। तो ये आपका अभी ख़त्म नहीं हुआ, अभी आपने नोटिस तो पूरा लिख दिया है, तो नोटिस तो ये आपका पूरा मैंने कंटेंट वगैरह पूरा अच्छे से करके दिखा दिया है ये क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, ठीक है। आप क्या करना, एक दो क्वेश्चन और, अ, और एक दो क्वेश्चन का और प्रैक्टिस कर लेना, बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। और गाइज मैं आपको कहता हूँ आप यही फॉर्मेट लेकर के बनाना, आपको पूरे के पूरे फुल मार्क्स मिलेंगे। लेकिन एक चीज़ और, अभी उससे भी इंपॉर्टेंट दो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, जो उन दोनों चीज़ें, अ, अगर आपको अभी, अ, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो दो चीज़ अगर आपको आपने फॉलो कर लिया तो आपको पक्का आपका एक भी मार्क्स नहीं कटेगा। पहली चीज़ तो ये है, इसमें जो है वर्ड लिमिट है।
वर्ड जो है आपको सिर्फ 50 वर्ड्स में ही लिखने हैं, ठीक है। आपको सिर्फ 50 वर्ड्स में ही लिखा है, लिखना है, क्योंकि ऐसा C B S E dot com पे ऐसा साफ-साफ लिखा हुआ है जो आपको सिर्फ और सिर्फ 50 वर्ड में ही लिखना है। अगर आपने 50 वर्ड से ज़्यादा किया तो आपके मार्क्स कटेंगे, बढ़ेंगे नहीं। कुछ ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो सोचता है जो मैं ज़्यादा वर्ड्स में लिख दूंगा तो मुझे ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है। आपको सिर्फ और सिर्फ 50 वर्ड में ही लिखने हैं, और अगर आपने ज़्यादा लिखा या फिर कम लिखा तो आपके मार्क्स डिडक्ट होंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखना। तो पहली चीज़ तो ये है जो आपका वर्ड लिमिट है 50 वर्ड्स का। और दूसरी चीज़ ये है जो आपको ये जो नोटिस आपने लिखा है, इस नोटिस को आपको एक बॉक्स में बंद करना होता है। कैसे? आपके पास स्केल होगा, आप स्केल से क्या करोगे, इसे पूरे तरीके से इसे डब्बे में बंद कर दोगे। मैं अभी आपको करके दिखाता हूँ। गाइस देख लो मैंने इसे क्या करा है, देखो आप अच्छे से देखो, मैंने इसे बॉक्स में बंद कर दिया है, ठीक है। और इसी तरीके से आपको भी क्या करना है, बॉक्स में इसे बंद करना है, तभी आपके फुल मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो ये, अ, आपका पूरा कंप्लीट नोटिस जो है आपका रेडी हो चुका है, ठीक है। आप इसे ध्यान से देख लो, अ, और जो भी इस वीडियो को आप अच्छे से समझ लेना। और अभी मैं आपको मार्किंग स्कीम बताने वाला हूँ जो वो किसमें किसके कितने मार्क्स मिलते हैं, मतलब किस चीज़ के कितने मार्क्स मिलते हैं। I hope आपको ये अभी तक नोटिस जो है बहुत ही अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है गाइस। दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, एक इसे बॉक्स में रखना और दूसरा इसका वर्ड लिमिट जो है वो सिर्फ 50 वर्ड्स ही है, आपको सिर्फ और सिर्फ 50 वर्ड में ही लिखने हैं, ठीक है। अब देखो मैं इसके मार्किंग स्कीम बताता हूं, मैंने यहां पर लिख रखा था, ठीक है। अब मैं देखो सबसे पहले जो इसका मार्किंग स्कीम है वो है देखो फॉर्मेट का। अगर आप का फॉर्मेट अगर सही है ना, फॉर्मेट के अकॉर्डिंग अगर आपने करा है तो आपको उसके 1 मार्क्स मिलते हैं। टोटल जो है ये, ये 4 मार्क्स का होता है, ठीक है। जो नोटिस होता है ये 4 मार्क्स का होता है, जिसमें फॉर्मेट का आपको 1 मार्क्स मिलता है, ठीक है। उसके बाद कंटेंट, कंटेंट जो आपने ये लिखा है पूरा, ये जो पूरा टॉपिक आपने लिखा है ना, ये बीच में ये, ये सबसे पहले तो फॉर्मेट देखो आप, इस फॉर्मेट का 1 मार्क्स मिलेगा। ये जो कंटेंट आपने लिखा है इसके आपको मिलता है 2 मार्क्स, ठीक है। और जो थर्ड पॉइंट है, जो 1 मार्क्स बचा हुआ है वो आपका मिलता है ग्रामर, ग्रामर मिस्टेक से, स्पेलिंग मिस्टेक, एक्यूरेसी देखता है, है ना, आपकी अंडरस्टैंडिंग देखता है, इन तीन चीजों का आपका 1 मार्क्स मिलता, तो हो गया आपका टोटल 4 मार्क्स, ठीक है गाइज। तो मार्किंग स्कीम भी मैंने आपको बता दिया है, और ये सेक्शन बी में पूछा जाता है, इंग्लिश ग्रामर के सेक्शन बी वाले पार्ट में ये पूछा जाता है, मतलब ग्रामर वाले पार्ट्स में। तो I hope आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको फिर भी कोई डाउट होगा तो आप मेरे, मुझे कमेंट करके पूछना, मैं आपको पक्का उस डाउट को क्लियर कर दूंगा। लेकिन आप क्या करना, इसके 2 4 5 क्वेश्चन को आप प्रैक्टिस कर लेना। इससे पहले जो मैंने नोट मेकिंग का बताया था उसका भी आप, अ, प्रैक्टिस कर लेना, और न-, अ, उसमें भी अगर कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करना। और आप दोनों ही टॉपिक का प्रैक्टिस ज़रूर करना, प्रैक्टिस करोगे तभी आपको याद रहेगा और समझ में आएगा, ठीक है गाइस। अभी हम मिलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो में।